वंस अगेन स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर लेटेस्ट अपडेट में, और मेरा नाम अमन। मैं आप सभी को ये जो एनालिसिस करा रहा हूँ ये टॉपिक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपने थंबनेल देख लिया होगा, लेकिन मैं इसको पूरा डिटेल फॉर्म में बताता हूँ और बहुत महत्वपूर्ण है। करंट अफेयर भी आपका डायरेक्ट इसमें से आने वाला है, मैं वही टॉपिक उठा रहा हूँ जिसमें करंट अफेयर आता है। चलिए let's start with the topic Beijing Olympic. Okay, कोई कहेगा सर बीजिंग के ओलंपिक कैसे हो सकते हैं, वो तो टोक्यो में होने वाले थे। बेटा इधर विंटर ओलंपिक्स की बात हो रही है, विंटर के भी ओलंपिक्स होते हैं। तो बीजिंग जो है चाइना का जो पार्ट है, यहाँ पर चाइना में 20-22 को विंटर ओलंपिक्स होने हैं, ठीक है। तो 20-22 लास्ट जो नेक्स्ट आने वाला है ईयर इसमें, ठीक है, ओलंपिक्स होने वाले, इंपॉर्टेंट है। पहला तो करंट अफेयर यही डायरेक्ट आ सकता है कि भाई जो विंटर ओलंपिक्स कहाँ पे होंगे, ठीक है, बीजिंग 20-22। अब ये जो बिड है, पहले तो इतना ही जान लेते कि ओलंपिक हो गिरे हैं, ठीक है। ये देखो 2015 में ना बीजिंग ने ये बिड जीती थी, ठीक है, ओलंपिक्स की, विंटर ओलंपिक्स की, ठीक है। Making it the first city in the world to be selected hold both summer and the winter. आज तक कोई भी ऐसा देश नहीं बना जिसने समर ओलंपिक्स भी होस्ट किए हो और विंटर ओलंपिक्स भी होस्ट किए हो, तो चाइना सबसे पहला देश बना है। दो करंट अफेयर हमारे इधर से पकड़ में आते हैं। अब मैं इसका डिटेल एनालिसिस बताऊं कि ये मुद्दा क्या उठा है। देखिए ये आपके सामने एक शख्सियत है, बहुत बड़ी शख्सियत है, ठीक है, इनकी भी डिटेल बता देता हूं मैं। नैन्सी, ठीक है, पेलोसी, ठीक है। अब ये कौन है, ठीक है, कहां से आए हैं, ठीक है, अमेरिका से संबंधित। नैन्सी पेलोसी जो है यूएस हाउस स्पीकर, ठीक है, दिमाग में रखिएगा, अमेरिका की बहुत बड़ी शख्सियत हैं और इन्होंने सीधा एक डायरेक्ट हिंट दिया है कि अमेरिका बॉयकॉट कर सकता है चाइना के ओलंपिक को, बीजिंग ओलंपिक को बॉयकॉट कर सकता है। और इन्होंने अर्ज भी किया है, पूरी दुनिया से कहा है कि, या जितने भी ग्लोबल लीडर्स हैं उन सभी से अर्ज कर रहे हैं कि हमें चाइना का बीजिंग ओलंपिक जो है इसे बॉयकॉट करना चाहिए। अब इसके कारण क्या हो सकते हैं? देखिए चाइना से बहुत सारे देश नाराज रहते हैं, ठीक है, नाराज रहते हैं बहुत सारे, है ना। लेकिन इसका बे, बेसिक कारण क्या समझा गया कि मतलब इन्होंने ऐसा क्यों स्टेप लिया, ठीक है, वाई? तो no right no game, boycott China 2022 Olympics, ये कंसेप्ट है, ये बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है। पूरी दुनिया कहती है और अमेरिका खास करके कहता है और इंडिया भी कभी कभी कहता है कि इंडिया जो है, सॉरी चाइना जो है वहां पे लोगों को राइट्स नहीं मिलते और जहां पे राइट्स नहीं मिलते वहां पे खेल नहीं होने चाहिए, ठीक है। इनकी स्टेटमेंट देखिए, इन्होंने जो ये जो पॉइंट रखा है इन पे रखा है चाइना उगूर मुस्लिम, ठीक है। मैंने आपको पहले भी एक बार ही बता रखा है कि चाइना में माना जाता है कि इनका जेनोसाइड हो रहा है, ठीक है, ये जो मुस्लिम है इनकी कदर नहीं हो रही है, ठीक है, इनके ह्यूमन राइट्स वॉलेट किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इस बिहाफ पे नैन्सी पेलोसी ने, ठीक है, पूरे वर्ल्ड लीडर्स को ये कहा है कि हमें इस बारी नो राइट नो ओलंपिक्स, ठीक है, नो गेम्स इन चाइना, इसका बॉयकॉट करना चाहिए चाइना में जो ओलंपिक हो रहा है, क्योंकि देखो यार ओलंपिक गेम्स तो होंगे ही होंगे, लेकिन उसमें लीडर्स जाएंगे नहीं। मैं इसके एग्जाम्पल भी देखूंगा कि पहले क्या कभी पास में ऐसा हुआ है, ठीक है। इसमें बहुत सारे करंट अफेयर बन सकते हैं कि ये जो मुस्लिम कम्युनिटी है कहाँ पे है, चाइना में है ये मुस्लिम कम्युनिटी, ये भी करंट अफेयर आ सकता है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपको डेली एनालिसिस कराता हूँ, कभी भी आपको मेरा एनालिसिस मिले तो समझ लेना वो current affair point of view से इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, ठीक है। चलिए, तो चाइना को जो है जेनोसाइड के लिए राइट्स ना देने के लिए जो नैन्सी पेलोसी है उन्होंने जो है, ठीक है, ये कंडेम किया और कहा है कि ये जो है चाइना में ओलंपिक्स के लिए, ठीक है, नहीं आना चाहिए, ठीक है। सिंपल सी बात है, ठीक है, ये तो सिंपल है। अब ये चीज कंसेप्ट को समझो, ठीक है, ये चीज कंसेप्ट को समझो। अब अमेरिका या अमेरिका कोई फेमस व्यक्ति चाइना के ऊपर कुछ आलोचनाएं लगाए, कुछ ठीक है, टारगेट करे चाइना को, तो चाइना क्या चुप रहेगा, ठीक है। चाइना का पलटवार सुनिए, ठीक है। चाइना ने वेडनेसडे को, ठीक है, रिसेंटली ही पेलोसी जो है इनको एक्यूज किया कि इन्होंने जो भी बोला है बिल्कुल झूठ बोला है, ठीक है। चाइना में किसी भी तरीके का ह्यूमन राइट वायलेशन नहीं हो रहा है, ये चाइना का स्टेटमेंट है, ठीक है। और पूरे beijing winter olympics होंगे और कोई भी देश उसे बॉयकॉट नहीं करेगा, ये पॉलिटिक्स खेली जा रही है, ऐसा चाइना का कहना है। चाइना का काउंटर पार्ट है ये, ठीक है, चाइना का काउंटर पार्ट है, ठीक है। लेकिन जहां तक हमें लगता है, ठीक है, कहीं ना कहीं पहले भी मुद्दा उठा था, ठीक है, ह्यूमन राइट वायलेशन तो होते ही हैं चाइना में, ठीक है, लेकिन फिर भी अपने अपने पक्ष इन्होंने दिए हैं। हमें बस इतना रखना है कि फोकस हमारा होना चाहिए कि करंट अफेयर में क्या आ सकता है, तो करंट अफेयर में ये सब चीजें आ सकती हैं जो डायरेक्ट आई हैं। मैं आपको इतिहास के कुछ एग्जाम्पल दे देता हूं, ठीक है, जहां पे जो पहले भी, ठीक है, ओलंपिक्स को बायकॉट किया जा चुका है। 1980 में जो ओलंपिक हुए थे मॉस्को में, रशिया में, ठीक है, रशिया के ओलंपिक्स को बायकॉट किया गया था। अराउंड बहुत सारे देश, 66 कंट्री जो है उन्होंने स्किप किया था इस गेम्स को, ठीक है। और ये बायकॉट लीड भी किसके द्वारा किया गया था, अमेरिका के द्वारा ही किया गया था उस समय भी। तो ये एग्जाम्पल है बेटा कि let the Soviet play with themselves, वो खुद ही अपने साथ खेलेंगे, ऐसा अमेरिका का उस समय भी इनिशिएटिव था। और अभी भी चाइना के साथ जो ये इनिशिएटिव किया गया है ये चाइना के लिए किया गया, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब सवाल उठता है व्हाट शुड इंडिया डू. देखो यार, मैं हमेशा कहता हूं इंडिया को हर चीज पेशेंस से करनी चाहिए, ठीक है। हमारा देश जो है ना, एक है ना, हम सभी के साथ बना के रखना चाहते हैं, तो चाइना के साथ भी हमारे फाइनेंशियल टर्म्स में बहुत सारी चीजें हैं, तो एकदम से काम नहीं किया, खराब किया जा सकता, तो हमें सब्र करना चाहिए। बॉयकॉट होता है, Then we will see. अभी कुछ नहीं है ऐसा, ये जस्ट अ हिंट है, लेकिन हाँ जो वर्ल्ड लीडर्स हैं, ठीक है, और जो ये बहुत फेमस व्यक्ति हैं अमेरिका के, इन्होंने डायरेक्ट कहा है कि बॉयकॉट करना चाहिए, ठीक है। लेट्स सी क्या होता है इसमें। तो ऐसे कंसेप्ट आपको पढ़ लेने चाहिए जितने भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, हिस्टोरिक एग्जाम्पल हैं। तो मेरी तरफ से बेस्ट एनालिसिस जो रहता है, लेटेस्ट अपडेट रहता है, आप अपडेट देख सकते हो। लेकिन एक चीज याद रखना, आप wifistudy में मुझसे सात बजे जरूर जुड़े। जब आप wifistudy में मुझसे सात बजे जुड़ते हैं तो आप पूरा कंप्लीट एक क्लास लेते हैं, लाइव क्लास लेते हैं। तो आज भी wifistudy पे सात बजे क्लास होगी, लाइव क्लास होने वाली है। Unacademy कॉम्बैक का हिस्सा बने। देखिए आपके लिए स्कॉलरशिप अवेलेबल है। स्कॉलरशिप का फायदा क्या है आपको, ठीक है, इसमें आपको बस एक एग्जाम देना है, एक पेपर देना है, संडे को बारह बजे live Aman refer code use करके आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी, ठीक है। कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल, इन कोर्सेज का भी हिस्सा बनिए। जैसे आप इन कोर्सेज में आते हैं, जैसे आप जीएस के कोर्स में आए, आपको इस जीएस के कोर्स के साथ सारे कोर्सेज मिलेंगे। आपको रीजनिंग, इंग्लिश, मैथ सब कुछ मिलने वाला है एक एसएससी के गोल में। एसएससी गोल सिलेक्ट करिए, ऑप्शन क्लिक करिए। जब आप मन सिलेक्ट करते हैं उसके नीचे हैव अ रेफरल कोड लगाइए अमन इलेवन। ये बहुत उम्दा कंटेंट रहता है, पूरी कवरेज होती है इसमें। तो आप ऐसे ही कंटेंट को, ठीक है, पढ़ने के लिए जुड़ते रहिए। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट बॉक्स पे अपनी राय जरूर लिखिएगा इंडिया को क्या करना चाहिए, ठीक है। और मिलते रहिए मेरे एनालिसिस में और मेरी सात बजे की wifistudy क्लास में, ठीक है। थैंक यू सभी को, ठीक है, ओके बाय।